बेतिया में प्रेमका के परजनों को बंधख बनाने वाला मामला सामने आया है बेतिया के महिंद्रा कोलोनी में प्यार के चक्तर में यूबती के सजन को 6 घंटे तक पिश्टल के बल पर बंधख बनाया गया आपको बताए कि S.P. ने यूबती के माता पिता और दादी से बीते 23 माई की घटना के संबन्ध में जानकारी लेने की कोशिस की हलानकि यूबती के पूरे परिवार सदमे में रहने के कारण कुछ भी बताने की सिती में नहीं है S.P. ने बताया कि वे मामले की जात के लिए गय हुए थे उलेखनी यह है कि बीते 23 माई को पूरवी चंपारण के गोविन दगंज थाना चेतर के बहादूर पूर गाव निवासी सतीस कुमार सिंगुर्फ विकास एक तरफा प्रेम को लेकर यूबती के घर में पिश्टल लेकर घुस गया था यूबती के माता पिता और दादी को बंधग बना लिया था घटना की सूचना पर पहुँची पुलिस को भी एक कमरे में बंधग बना लिया करी 6 घंटे की काफी मसकत के बाद आरूपी यूबक को पकड़ा गया पुलिस इस मामले की जाज तेजी के साथ कर रही है घटना की हर बिंदू की गहराई से परताल की जा रही है हरंकी इस घटना को लेकर तरह तरह की चर्चाएं भी हो रही है